हेलो दोस्तों, प्लस पॉइंट के यूट्यूब के वीडियोस में आपका स्वागत है। दोस्तों मेरा नाम है Niket Shah. दोस्तों आप में से कई सारे लोगों को कंफ्यूजन बना हुआ रहता है कि सर ये AC Motor और ये DC motor में क्या डिफरेंस है, उसके अंदर technically क्या डिफरेंस है, इसको डिटेल में हमें समझना है इस वीडियो के अंदर। याद रखिए कि वीडियो अगर पसंद आएगा तो लाइक और Share करना ना भूलिए वीडियो को, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं AC और डीसी ये दोनों motor के बीच में क्या डिफरेंस है टेक्निकल तौर पर, ठीक है। तो सबसे पहले अगर मैं डिफरेंस की बात करूं तो इसके अंदर AC और motor और DC motor ये दोनों के अंदर जो कंपोनेंट्स रहते हैं उसके अंदर पहले तो बहुत सारे डिफरेंस है। उसके बाद हम लोग समझेंगे उसके टाइप्स के बारे में, उसके बाद में हम लोग समझेंगे नेचर ऑफ इनपुट करंट, यानी कि दोनों के लिए कौन सा करंट चाहिए, किस प्रकार से फेस सप्लाई होता है, उसमें कम्यूटेटर जो रहता है उसका इस्तेमाल क्या होता है, किस तरीके से होता है, नंबर ऑफ टर्मिनल्स के बारे में देखेंगे, एप्लीकेशंस देखेंगे, फिर स्टार्टिंग के बारे में देखें, पोजीशन ऑफ आर्मेचर के बारे में देखेंगे और मेंटेनेंस कॉस्ट। तो ये सब टॉपिक्स के ऊपर हम लोग AC और डीसी ये दोनों मोटर्स का डिफरेंस को समझने की कोशिश करेंगे। इसमें ये सब जो टॉपिक्स है उसको एकदम डिटेल में समझेंगे। तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं inside motor AC and DC, यानी कि AC Motor और DC motor के अंदर रहता क्या है डिफरेंस, ठीक है। तो सबसे पहले बताऊँ तो ये AC Motor है, आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये जो हिस्सा आप देख रहे हैं यहाँ पे वाइंडिंग किया हुआ है, करेक्ट। ये स्टेटर है और ये उसका रोटर है, और जबकि DC motor में ये स्टेटर है और ये उसका रोटर है जिसको हम लोग आर्मेचर बोलते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर अगर मैं पार्ट्स को समझाऊँ आपको तो यहाँ पे एंड बेल रहता है और यहाँ पे उसकी बॉडी रहती है। बॉडी के अंदर स्टेटर लगा हुआ रहता है जो कि वाइंडिंग मैंने आपको बताया। रोटर जो रहता है उसके आजू बाजू में फैन ब्लेड रहता है उसके कूलिंग सिस्टम के लिए, और आगे एक बेरिंग मतलब बेरिंग लगा के बंद कर दिया जाए motor को। तो इतने हिस्से रहते हैं हमारे AC Motor के बीच में। DC motor की अगर मैं बात करूं तो उसके अंदर ये जो स्टेटर है आप उसको फील्ड कॉइल यहाँ पे लगी हुई है, यानी कि यहाँ पे कॉइल लगी हुई है। साथ ही साथ ये है उसका आर्मेचर, ठीक है। ये रोटर बोलते हैं, यहाँ पे DC motor में उसको आर्मेचर बोलते हैं क्योंकि यहाँ पे भी वाइंडिंग अलग से रहती है, ठीक है। तो ये बेसिक डिफरेंस है अंदर से, यानी कि अगर मैं AC Motor और DC motor को अंदर से बताने की कोशिश करूँ तो ये पहला डिफरेंस है। फिर उसके प्रकार की अगर मैं बात करूँ तो बहुत ही बेसिक प्रकार है। AC Motor के दो प्रकार है, कौन से कौन से, एक सिंक्रोनस और एक इंडक्शन, ठीक है। सिंक्रोनस और इंडक्शन, उसके अंदर फिर काफ़ी सारे अलग अलग प्रकार रहता है, लेकिन ये दो मेन प्रकार है, सिंक्रोनस और इंडक्शन। ये क्या है, कैसे काम करता है, इसका पूरा डिटेल मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। DC motor की बात करें तो उसमें भी दो प्रकार है, एक रहता है ब्रश और एक रहता है ब्रश लेस। अभी मैं एग्जांपल दे दूँ आपको तो आमतौर पे जब जो DC motor देखते हो सब ब्रशेस, ब्रश वाली DC motor रहती है, और ब्रशलेस यानी कि जो ड्रोन वगैरह रहता है उसके अंदर जो motor का प्रयोग होता है वो सब ब्रशलेस DC motor रहती है। तो ये मेजर डिफरेंस है AC Motor और DC motor के बीच में, ठीक है।
इसके बाद नेचर ऑफ इनपुट की बात करें, यानी कि जाहिर सी बात है AC Motor यानी कि उसको अल्टरनेटिव करंट का पावर सप्लाई दिया जाएगा, ठीक है। जैसे कि आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है एनिमेशन के अंदर, आप देख सकते हैं यहाँ पे थ्री फेज वाली motor यहाँ पे बताई गई है। तो यहाँ पे थ्री फेज अल्टरनेटिव करंट दिया गया है और उस हिसाब से ये रोटर जो है घूम रहा है, अंदर motor जो है उसका काम कर रहा है, ठीक है। डीसी मोटर की अगर मैं बात करूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे उसको सप्लाई देखिए, ये जो आपको दिख रहा है एक लंबा लाइन और एक छोटा लाइन है, ये आपका डीसी सप्लाई का लाइन है, यानी कि आपका डीसी यानी कि समझो बैटरी से दिया हुआ ना वोल्टेज या कोई चार्जर से आपने कोई वोल्टेज दे दिया तो वो सब डीसी सप्लाई रहती है आमतौर पे, ठीक है। तो ये डीसी और एसी वो तो जनरल है और ये समझने जैसी बात है, ठीक है। फिर उसके फेज सोर्स की अगर मैं बात करूँ तो एसी सप्लाई जो रहता है उसमें जनरली सिंगल फेज और थ्री फेज ऐसी दो अलग अलग प्रकार की मोटर्स मिलती है। सिंगल फेज motor जो कि आमतौर पे हमारे घरों में इस्तेमाल होती है, जो पानी भरने के लिए, जो टंकी का पानी भरने के लिए जो होती है, वो सब सिंगल फेज motor रहती है। और हमारी बिल्डिंग्स के अंदर जो लगी हुई motor रहती है जिसमें बहुत ज़्यादा फोर्स है और बहुत ज़्यादा पानी अगर खींचना रहेगा ज़मीन में बोरवेल से आमतौर पे, तो वहाँ पे जो इस्तेमाल होती है वो थ्री फेज motor का इस्तेमाल किया जाता है। ओके, थ्री फेज यानी कि तीन एसी सप्लाई की लाइन को बनाया हुआ। जनरली जो बिल्डिंग्स में सप्लाई आती है वो थ्री फेज की ही आती है और ये हमारे एरिया में जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो थ्री फेज़ का ही रहता है। तो थ्री फेज़ इंडक्शन motor रहती है, लीफ वगैरह की जो motor हो गई वो भी थ्री फेज़ ही रहती है आमतौर पे। और डीसी मोटर की बात करें तो उसका जो करंट सोर्स रहता है वो सिंगल सोर्स रहता है। सिंगल सोर्स का मतलब एक बैटरी लगा दिया, मेरा समझो motor चालू हो गया, समझो आपने कोई चार्जर से या कोई एडेप्टर से आप चला रहे हैं तो सब डीसी मोटर्स रहती है आमतौर पे, ठीक है। ये बहुत मतलब जनरली आमतौर पे जो खिलौने वगैरह रहता है उसमें जो motor का प्रयोग होता है, एक मैं बेसिक एग्जांपल दे रहा हूँ, ऐसा नहीं कि खाली खिलौने में ही, बड़े बड़ी जगह पे भी डीसी मोटर का इस्तेमाल होता है, लेकिन इसमें सिंगल फेज़ ही रहता है। जबकि जो एसी मोटर्स रहती है उसमें सिंगल फेज़ और ट्रिपल फेज़ दोनों ऑप्शन का प्रयोग किया जा सकता है, ठीक है। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों जानकारी के लिए बता दूं, हम लोग ने कई सारे Online Courses भी चालू कर दिए जिसमें Electronics है, motor रिवाइंडिंग है, कंप्यूटर हार्डवेयर है, laptop repairing, mobile repairing, computer software, advance Excel, Tally जैसे कई सारे अनगिनत कोर्सेज चालू कर दिए। ये सब कोर्सेज अगर आपको करना है तो आप गूगल प्ले स्टोर से PlusPointTraining और ब्रैकेट में न्यू ये नाम का ऐप डाउनलोड कर लीजिए, जिसके ज़रिए आप ये Online Courses सीख सकते हो। अधिक जानकारी के लिए जो WhatsApp नंबर यहाँ पे दिख रहा है इस पर केवल मुझे हाई का मैसेज डाल दीजिए तो मैं पूरा Online Courses की डिटेल जानकारी आपको WhatsApp के माध्यम से भिजवा दूंगा। दोस्तों चलिए शुरुआत करते हैं, अभी आगे बढ़ते हैं वापस। तो मैंने आपको बताया कि सप्लाई फेज सोर्स जो रहता है वो थ्री फेज और सिंगल फेज एसी सप्लाई में रहता है, जबकि डीसी जो आमतौर पे सिंगल फेज ही रहता है, करेक्ट। इसके बाद कम्युनिकेशन प्रोसेस यानी कम्यूटेटर, इसको आमतौर पे डीसी मोटर्स जो रहती है उसमें ये वाला जो हिस्सा आपको दिख रहा है इसको हम लोग आर्मेचर बोलते हैं, करेक्ट। और ये वाला जो हिस्सा आपको आगे का हिस्सा दिख रहा है ये ये इसका कम्यूटेटर है। कम्यूटेटर जो रहता है आमतौर पे इस पर ब्रश लगा हुआ रहता है, ये देख सकते हैं ये काले कलर का आपको दिखाई दे रहा है, ऊपर पट्टी है और उसके नीचे ब्रश है। ये ब्रश इसके साथ में कम्यूटेटर के साथ में जुड़ा हुआ रहता है। तो सप्लाई जो दिया जाता है वो ब्रश के जरिए इसके ऊपर जाता है।
ओके। और ये कार्बन ब्रश जो रहता है, ये जो ब्रश रहता है काले कलर का, वो कार्बन का रहता है, ठीक है। और उसके ज़रिए इसमें सप्लाई जाता है और आर्मेचर में इसके ज़रिए यानी कम्यूटेटर के ज़रिए ही सप्लाई पहुंचाया जाता है। जबकि एसी सप्लाई में ऐसी कुछ मतलब प्रोसेस की ज़रूरत ही नहीं है, वो सब कुछ रहता ही नहीं है, इसलिए एसी सप्लाई में कम्यूटेटर का कोई मतलब ही नहीं होता। ये केवल और केवल डीसी मोटर्स के अंदर ही इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। इसके बाद बात करें नंबर ऑफ टर्मिनल्स, तो एसी सप्लाई में जनरली तीन टर्मिनल्स होते हैं, जो कि हमारे आमतौर पे जो हमारा थ्री फेज का जो लाइन रहता है वो इस पे, ये जो आप देख सकते हैं यहाँ पे छः वायर्स आपको दिखाई दे रहा है, इसमें आर वाई बी यानी कि वाइंडिंग का स्टार्टिंग पॉइंट रहता है, एक वाइंडिंग का एंडिंग पॉइंट रहता है। इस तरीके से तीन वायर्स का कनेक्शंस रहता है, ठीक है। और उसके ऊपर हम लोग थ्री फेज का कनेक्शन लगाते हैं, तो ये आर वाई बी के नाम से हम लोग इसका प्रयोग होता है। ये एसी सप्लाई की थ्री फेज motor है। जबकि डीसी मोटर में केवल और केवल दो ही टर्मिनल रहता है, एक पॉजिटिव का एक नेगेटिव का टर्मिनल, ठीक है। तो इस हिसाब से नंबर ऑफ टर्मिनल की बात करें तो एसी सप्लाई में तीन टर्मिनल और डीसी सप्लाई में दो टर्मिनल, ठीक है। स्टार्टिंग की बात करें तो स्टार्टिंग में अगर एसी मोटर्स की बात करें, सेल्फ स्टार्ट नहीं रहती है, इसको स्टार्टर लगाना पड़ता है। स्टार्टर चाहे सॉफ्ट स्टार्टर लगा दो या वीएफडी स्टार्टर लगा दो। ये वीएफडी स्टार्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों। अगर आप लोग चाहोगे तो कमेंट में लिखिए कि वीएफडी के बारे में सर वीडियो लेक्चर्स बनाए, तो मैं ज़रूर कोशिश करूँगा कि वीएफडी के ऊपर और डिटेल में वीडियोस बनाई जाए, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं कि वीएफडी के ज़रिए motor को स्टार्ट करवाया गया है और सॉफ्ट स्टार्टर जो है और इससे motor को स्टार्ट किया। ये दोनों ही AC Motor है। डीसी मोटर को स्टार्टर की ज़रूरत ही नहीं रहती है, ये केवल और केवल एसी मोटर्स के लिए ही स्टार्टर्स का प्रयोग होता है, चाहे वीएफडी या सॉफ्ट स्टार्टर। अभी जैसे एप्लीकेशन रहेगा ना वैसा इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। इसके बाद पोजीशन ऑफ आर्मेचर की बात करें तो इसको बहुत ही बेहतरीन ढंग से मैं अगर समझाऊँ तो ये एनिमेशन में आपको दिखाई देगा। द आर्मेचर is stationary, इसका जो आर्मेचर रहता है वो स्टेशनरी रहता है, ओके। और and the magnetic field rotates, ये जो मैग्नेटिक फील्ड रहता है ये रोटेट करता है और उसके हिसाब से अंदर का जो रोटर है वो घूमते रहता है। समझ में आ रही बात? जबकि ये एसी सप्लाई की बात हो रही है, एसी मोटर्स की बात हो रही है। जबकि डीसी मोटर की बात करी तो यहाँ पे आर्मेचर जो रहता है उसके अंदर ही कॉइल लगी हुई रहती है और इसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड जो रहती है वो स्टेशनरी रहती है और आर्मेचर जो है घूमता रहता है। इसको और थोड़ा डिटेल में समझते हैं। ये देखिए यहाँ पे आपको एनिमेशन दिख रहा है, ये AC Motor है, इसके ये फेज में वोल्टेज जनरेट हो रहा है, मतलब करंट आ रहा है, ठीक है। तो इसकी वजह से ये जो आपका रोटर है वो रोटेट हो रहा है, यानी कि मैग्नेटिक फील्ड घूम रहा है इसलिए रोटेट हो रहा है अंदर का रोटर। जबकि डीसी मोटर में ऐसा नहीं है, आर्मेचर जो रहता है यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड जो है फिक्स है, क्योंकि यहाँ पे चुंबक लगा हुआ रहता है, उसके लिए मैग्नेटिक फील्ड जो रहती है फिक्स रहती है और उसकी वजह से ये आर्मेचर जो है वो घूमते रहता है। तो ये दोनों में मेजर डिफरेंस है एसी और डीसी मोटर्स की बात करें तो। एप्लीकेशन की बात करें तो कहाँ कहाँ पर इस्तेमाल होता है, तो जनरली एसी सप्लाई की जो मोटर्स रहती है, एसी मोटर्स रहती है, बहुत ही बड़ी बड़ी जगह पे इस्तेमाल होता है। आमतौर पे हमारे जो बोरवेल्स रहती है या पानी की मोटर्स रहती है, जहाँ पे इंडस्ट्रियल एप्लीकेशंस या बहुत हैवी लोड का इस्तेमाल करते हैं, जनरली वहाँ पे एसी मोटर्स का हम लोग प्रयोग करते हैं। और डीसी मोटर्स हम लोग अप्लायंसेस के लिए यूज़ करते हैं, हमारे घरों में जो अप्लायंसेस रहते हैं आमतौर पे वो डीसी पे चलने वाले रहते हैं, या छोटे मोटे वर्क स्टेशन है, अभी जैसे पिज़्ज़ा हट आप जाते हो, पिज़्ज़ा वगैरह खाते हो, करेक्ट, तो उनका एक मशीन रहता है जो कि पिज़्ज़ा को गर्म करता है। एक साइड से वो लोग पिज़्ज़ा बना के रख देते हैं, दूसरी साइड से पिज़्ज़ा बाहर निकलता है, करेक्ट। बीच में ओवन जो रहता है तो ट्रे को आगे करने का जो खिसकाने का काम करता है वो भी एक प्रकार की डीसी motor है। या आप समझो आप डी मार्ट या मॉल वगैरह में जाते हो तो वहाँ पे समझो कुछ सामान परचेस करते हो, टेबल पर रखते हो, तो ऑटोमेटिकली वो टेबल का जो आ, जो ऊपर कारपेट लगा रहा था ऑटोमेटिकली आगे चले जाता है। तो कैसे जाता है, तो डीसी motors रहती है। तो वैसे कई सारी जगह पे मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में जहाँ पे छोटे छोटा यूज़ है वहाँ पे डीसी motor रहता है, बहुत ज़्यादा लोड है, बहुत ज़्यादा यूज़ है तो आमतौर पे एसी सप्लाई का प्रयोग होता है। मेंटेनेंस की बात करें तो AC Motor की maintenance as compare to DC थोड़ी सी ज़्यादा है। ऐसा नहीं कि डीसी में बिल्कुल मेंटेनेंस नहीं है, डीसी में उसके जो ब्रशेस रहता है ना वो बार बार चेंज करने पड़ता है। लेकिन एसी motors की बात करें तो उसमें थोड़ा सा मेंटेनेंस कॉस्ट थोड़ा सा ज़्यादा रहता है। याद रखिए कि AC Motor में अगर पानी चला गया है या कुछ प्रॉब्लम आया तो उसको कैसे रिपेयर किया जाता है उसका यहाँ पे आपको वीडियो दिख रहा है, ये आई का आइकॉन दिख रहा है, यहाँ से वो वीडियो को भी देख सकते हो। वीएफडी के बारे में भी आपको यहाँ से इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। तो I hope कि दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया रहेगा। याद रखिए कि वीडियो पसंद आया तो लाइक और Share करना ना भूलिए वीडियो को। दोस्तों अगर आपको Online Courses करना है तो ये मेरा WhatsApp नंबर है जिसमें मुझे केवल हाई का मैसेज डाल दीजिए। आप मुझे कॉल भी कर सकते हैं, अलग नंबर भी दिया है जिस पे आप मुझे कॉल भी कर सकते हैं। चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening. अगर आप नए नए हैं चैनल के ऊपर तो Subscribe का बटन दबा के बेल का आइकन दबा दीजिए ताकि मेरे जो भी नए वीडियोज़ आए उसका नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.